हेलो, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे आप सपोर्ट और RESISTANCE लेवल के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई कर सकते हो। आप लोग तो सपोर्ट और RESISTANCE लेवल को आइडेंटिफाई कर लेते हो, लेकिन कई बार जो सपोर्ट लेवल बनता है वो कमज़ोर बनता है और कई बार सपोर्ट लेवल जो बनता है स्ट्रांग बनता है। ऐसे RESISTANCE लेवल भी होता है। तो हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा सपोर्ट लेवल वीक है और कौन सा स्ट्रांग है? यानी कहने का मतलब है कि कौन सा सपोर्ट या RESISTANCE लेवल BREAK होगा और कौन सा सपोर्ट या RESISTANCE लेवल आसानी से BREAK नहीं होगा, वो कैसे आप आइडेंटिफाई करोगे, वो मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने जा रहा हूँ। तो इस टॉपिक के ऊपर आपको बहुत कम वीडियो देखने को मिलेगा, इसलिए आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए। अब आप चार्ट पे देख सकते हैं कि कहीं पे आपका सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट किया है, कहीं पे सपोर्ट लेवल को BREAK किया है, ऐसे ही कहीं पे आपका RESISTANCE लेवल को रिस्पेक्ट किया है, कहीं पे RESISTANCE लेवल को BREAK किया है। तो हम यहाँ पे सीखेंगे क्या कि कैसे आप आइडेंटिफाई करोगे कि जो सपोर्ट लेवल बना है वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है या फिर वीक यानी कमजोर सपोर्ट लेवल है। वैसे ही जो भी RESISTANCE लेवल बना है वो स्ट्रॉन्ग RESISTANCE लेवल है या फिर वीक या फिर कमजोर RESISTANCE लेवल है। तो चलिए यहाँ पे हम एक एक करके पूरे सिचुएशन को स्टडी करते हैं। सबसे पहले हम इस पोर्शन पे फोकस करते हैं, उसके बाद हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे और पूरे को स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं ताकि आपको क्लैरिटी के साथ दिखे और आपको पूरा कॉन्सेप्ट डिटेल तरीके से समझ में आ जाए। तो अब यहाँ पे देखिए विजिबिलिटी थोड़ा क्लियर हो रहा होगा। प्राइस आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ आ रहा है। अब जैसे इस लेवल करीब प्राइस आया है, एक ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, लेकिन इस ग्रीन कैंडल में क्या है, long tail at the top, यानी यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया और इस लेवल पे क्या हुआ, इस लेवल पे हमें रिजेक्शन देखने को मिला। किसके तरफ, बायर्स के द्वारा यहाँ पे हमें रिजेक्शन देखने को मिला है और थोड़े बहुत यहाँ पे सेलर्स भी क्या दिख रहे हैं, सेलर्स भी यहाँ पे एक्टिव दिख रहे हैं। एज ए रिजल्ट यहाँ पे क्या बना है, long tail at the top. Simple शब्दों में अगर आप बात करें तो कहीं भी आपको ऊपर में टेल दिखे लंबा वाला, ऊपर में आपको टेल दिखे, that means to यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो बहुत ज्यादा एक्टिव हैं और जो बायर्स हैं वो यहाँ पे क्या हो रहे हैं, बायर्स यहाँ पे कमजोर हो रहे हैं। तो ये कैंडल हमें क्या दिखा रहा, ये जो कैंडल फॉर्म हुआ, ये कैंडल हमें बायर्स की कमजोरी को दिखा रहा है और सेलर्स का जो स्ट्रेंथ इंक्रीज हो रहा, सेलर्स जो एक्टिव हो रहा वो हमें दिखा रहा। अब ये कहाँ पे फॉर्म हुआ, एक पार्टिकुलर लेवल पे आने के बाद, मतलब यहाँ पे आपका RESISTANCE लेवल का फॉर्मेशन हो सकता है। अभी हुआ या नहीं हुआ वो मुझे नहीं पता, लेकिन आगे फॉर्मेशन हो सकता है। अब देखिए अगला दो तीन कैंडल भी आपका इसी रेंज के करीब मूव कर रहा है, that means यहाँ पे आपका एक RESISTANCE लेवल का फॉर्मेशन कर दिया है, मतलब यहाँ से प्राइस अब आपका ऊपर जाने का नाम नहीं ले रहा है। अब यहाँ पे RESISTANCE लेवल तो फॉर्म हो गया। अब हम कैसे पता करें ये जो RESISTANCE लेवल है ये आपका वीक है, कमजोर है या फिर स्ट्रांग है, यही आइडेंटिफाई करना है। और अगर आप इसको आइडेंटिफाई कर लोगे तो ट्रैप से आप काफी हद तक बच सकते हो, क्योंकि अगर आपने इस RESISTANCE लेवल को आइडेंटिफाई किया और ये कमजोर RESISTANCE लेवल है और अगर आपने इसके बेसिस पे ट्रेड लिया तो क्या होगा, आपका स्टॉप लॉस हिट होगा और आप नुकसान में फंस सकते हैं, और जो जाल बिछाया जाता है उस जाल में भी आप फंस सकते हैं, ट्रैप में आप फंस सकते हैं। तो सबसे पहले हमने RESISTANCE लेवल तो आइडेंटिफाई कर लिया, इसको आप आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब हमें देखना है ये जो RESISTANCE लेवल है ये वीक है या फिर ये स्ट्रांग वाला है। तो यहाँ पे ये जो RESISTANCE लेवल होगा वो आपका स्ट्रांग कब होगा, जब यहाँ पे सेलर्स का दबदबा होगा और बायर्स का स्ट्रेंथ धीरे धीरे कम होता जाएगा। अब बायर्स का स्ट्रेंथ यहाँ पे आपका कम हो रहा है और यहाँ पे जो कैंडल का हाई देखे, यहाँ पे हाई बना है, फिर उससे नीचे यहाँ पे हाई बना, फिर उससे नीचे यहाँ पे हाई, फिर उससे नीचे यहाँ पे हाई, मतलब यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन यहाँ पे भी हमें क्लियर कट देखने को मिल रहा है। अब उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आपका प्राइस नीचे आया, यानी सेलर्स ने यहाँ पे दम लगाया और प्राइस को ड्रैग करके काफी नीचे लेके आया। लेकिन जैसे प्राइस नीचे आया, यहाँ पे जो बायर्स हैं वापस से क्या हो गए, बहुत ज्यादा एक्टिव हो गए और वापस से वो अपना स्ट्रेंथ दिखाए और प्राइस को ऑल the way ऊपर ले जाके यहाँ पे क्लोजिंग दिलवाया। एज ए रिजल्ट यहाँ पे क्या बन गया, long tail at the bottom. मैंने आपको बताया था long tail at the top, that means to sellers का स्ट्रेंथ गेन हो रहा। अब long tail at the bottom है, that means to उसका अपोजिट हो गया। वापस से यहाँ पे बायर्स एक्टिव हो गया और वापस से बायर्स अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है, यहाँ पे बायर्स धीरे धीरे स्ट्रांग हो रहा है। तो यहाँ पे जो RESISTANCE लेवल बना था ये स्ट्रांग वाला कब बनता, जब यहाँ पे सेलर्स का स्ट्रेंथ गेन होता, सेलर्स धीरे धीरे स्ट्रांग होता। लेकिन जैसे ही सेलर्स थोड़ा सा स्ट्रांग हुआ, बायर्स ने क्या किया, वापस से अपना स्ट्रेंथ गेन करना स्टार्ट कर दिया, वापस से स्ट्रांग होना स्टार्ट कर दिया। अब अगर यहाँ पे सेलर्स एंट्री नहीं करता है तो ये जो RESISTANCE लेवल बना ये वीक RESISTANCE लेवल होगा जिसको आसानी से ब्रेक करके ऊपर निकल जाएगा। वॉल्यूम की तरफ से भी यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा। उसके बाद वापस से क्या हुआ, सेलर्स ने स्ट्रेंथ दिखाया है, लेकिन ये आपका इनसाइड बार बन गया और बॉडी भी काफी छोटा सा और उसको आगे कहीं भी सपोर्ट नहीं मिला है।
तो अगर RESISTANCE लेवल के पास सेलर्स आता है और उसको कंटिन्यूअसली SUPPORT मिलता है तभी वो RESISTANCE लेवल आपका स्ट्रांग बनेगा, अदरवाइज तो यहाँ पे सेलर्स आया है लेकिन उसको SUPPORT नहीं मिल पाया है। एज ए रिजल्ट वापस से बायर्स आया है और वॉल्यूम के साथ, मतलब वॉल्यूम भी उसको SUPPORT कर रहा है और इसको BREAK करके ऊपर निकल गया है। और देख सकते हैं यहाँ पे स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम के साथ ये कैंडल इस कैंडल के हाई को भी BREAK करके ऊपर निकल गया है। That means to यहाँ पे जो RESISTANCE लेवल का फॉर्मेशन हुआ था, ये RESISTANCE लेवल क्या था, ये RESISTANCE लेवल आपका वीक RESISTANCE लेवल था। और हमने इसको कैसे आइडेंटिफाई किया, आप पूरे कॉन्सेप्ट को उम्मीद करते हैं यहाँ पे समझ गए होंगे। अब यहाँ पे एंट्री कैसे लेना, बाई साइड की तरफ कैसे जाना, उस पर हम ज़्यादा फोकस नहीं करें, हम सिर्फ फोकस कर रहे हैं RESISTANCE लेवल और SUPPORT लेवल वीक या फिर स्ट्रॉन्ग कैसे वो आइडेंटिफाई करने पे। अगर आप यहाँ पे एंट्री लेना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं, जैसे ये सारा लेवल BREAK हुआ तो यहाँ पे आप एंट्री ले सकते हैं और प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। लेकिन यहाँ पे एंट्री लेने से पहले और भी बहुत सारे फैक्टर्स को देखना पड़ता है, तभी आप यहाँ पे ट्रैप से बच सकते हैं। देखिए प्राइस ऊपर गया, वापस से नीचे साइड की तरफ आ गया। तो एंट्री के ऊपर हम बाद में और फोकस करेंगे। अब देखिए, अब ये पहले क्या था, आपका एक क्रूशियल लेवल था जो कि RESISTANCE के रूप में काम कर रहा था। अब इसको BREAK कर दिया तो जैसे ही RESISTANCE लेवल BREAK हुआ ये आपका SUPPORT लेवल बन गया, मतलब ये अपना फॉर्म चेंज किया है। लेवल का जितना इंपॉर्टेंस पहले था उतना इंपॉर्टेंस अभी भी है, ये आपका RESISTANCE से सिर्फ फॉर्म चेंज करके SUPPORT लेवल बन गया। अब वापस से प्राइस यहाँ पे आपका आया है। अब देखिए जैसे ही प्राइस आपका SUPPORT लेवल के करीब आया है, एक काम हमें क्लियर कट देखने को मिला कि जो सेलर्स का स्ट्रेंथ है वो कम हुआ, सेलर्स यहाँ पे कमजोर दिख रहे हैं। कहाँ पे कमजोर दिख रहे हैं? SUPPORT लेवल के पास सेलर्स कमजोर दिख रहे हैं। और अगर आप जो भी कैंडल SUPPORT लेवल के पास बना उस पर अगर आप गौर करेंगे तो long tail at the bottom, मैंने आपको पहले ही बता दिया long tail at the bottom का मतलब क्या है कि मार्केट में किसका दबदबा है, बायर्स मार्केट को काफी हद तक कंट्रोल किए हुए हैं। और यहाँ पे एक और चीज देखना कि SUPPORT लेवल के पास आया है, यहाँ पे बायर्स है। अब बायर्स की तरफ से और ज्यादा SUPPORT इसको मिलना चाहिए। अब यहाँ पे क्या हुआ, बायर्स यहाँ पे दिख रहे हैं और उसके बाद भी और ज्यादा बायर्स की तरफ से कंटिन्यूअसली SUPPORT मिल रहा है। यहाँ पे देखिए सेलर्स ने एंट्री किया था लेकिन सेलर्स की तरफ से SUPPORT नहीं मिला था। यहाँ पे बायर्स ने एंट्री मारा और बायर्स की तरफ से कंटिन्यूअसली SUPPORT मिल रहा है। तो जब भी ऐसा हो तो समझ जाइए ये जो SUPPORT लेवल बना है वो आपका काफी हद तक स्ट्रांग है और उतनी आसानी से ये BREAK होने वाला नहीं है। और यहाँ पे देखिए ये SUPPORT लेवल BREAK नहीं भी हुआ है क्योंकि इसको बायर की तरफ से SUPPORT मिला और वॉल्यूम भी यहाँ पे SUPPORT कर रहा है, यानी वॉल्यूम PRICE ACTION को SUPPORT कर रहा है, इसलिए ये SUPPORT लेवल BREAK नहीं हुआ है। उसके बाद वापस से यहाँ पे हम देखते हैं, अब देखिए प्राइस आपको ऊपर गया, वापस से इसको ब्रेक करने का अटेम्प्ट लिया है और यहां पे भी क्या बन गया, long tail at the bottom, मतलब जैसे ही SUPPORT के करीब आया वापस से जो सेलर्स हैं वो सेम कहानी रिपीट करें, यहाँ पे अपना कमजोरी दिखा दे रहे हैं, कमजोर हो जा रहे हैं। अब जैसे ये कमजोर हो रहे हैं, बायर्स यहाँ पे अपना स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं, बायर्स यहाँ पे अपना एक्टिवनेस दिखा रहे हैं कि यहाँ पे हम अभी एक्टिव हैं और वापस से प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ निकला है। तो अगर आपको यहाँ पे एंट्री लेना भी है तो पहली बार अगर आपका RESISTANCE लेवल BREAK होता है तो यहाँ पे आप एंट्री मत लीजिए। अगर आप ट्रैप से बचना चाहते हैं, बिल्कुल सेफ जाना चाहते हैं, तो ये मैं आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ। आप एंट्री लेना चाहते हैं तो एक बार आप कंफर्म हो लीजिए, ये आपका RESISTANCE से SUPPORT बना है। अब यहाँ पे हमें बता दिया कि ये जो SUPPORT लेवल है ये क्या हो गया, ये आपका काफी हद तक स्ट्रांग बन गया। तो अगली बार जब वापस से SUPPORT लेवल करीब प्राइस आएगा तो आप एंट्री ले सकते हैं, वो काफी सेफ रहेगा। जैसे यहाँ पे, यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम एंट्री ले सकते हैं बाई साइड की तरफ, स्टॉप लॉस काफी छोटा सा, यहाँ पे हम अपना एसएल रख सकते हैं। टारगेट प्राइस ये मेरा हो जाएगा फर्स्ट, और उसके बाद आप ग्रेजुअली ट्रेलिंग स्टॉप के जरिए टारगेट को इंक्रीज कर सकते हैं। तो एंट्री भी अगर आप लेना चाहते हैं तो इस तरीके से आप सेफ साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। स्टॉप लॉस काफी छोटा सा होगा, इतना बड़ा, और टारगेट की बात करें तो टारगेट देख सकते हैं, फर्स्ट टारगेट प्राइस की बात करें तो काफी बिग हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे एंट्री भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे भी हमें ये SUPPORT लेवल BREAK क्यों नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे बायर्स ने अपना एक्टिव दिखाया, एक्टिवनेस दिखाया, फिर बायर्स की तरफ से यहाँ पे कंटिन्यूसली SUPPORT मिला। तो जैसे ही बायर्स एंट्री कर रहा उसको यहाँ पे SUPPORT भी मिल रहा, फिर प्राइस आपका इसके करीब भी आया लेकिन BREAK नहीं कर पाया और अल्टीमेटली देख सकते हैं अपसाइड की तरफ मूव दिखाया। क्यों? क्योंकि सेलर्स ने बहुत दम लगा लिया और सेलर्स का यहाँ पे स्ट्रेंथ लगभग खत्म हो गया, फिर बायर्स ने टेक ओवर किया और प्राइस को ऑल the way BREAK करके ऊपर साइड की तरफ ले गया। अब आगे का मूव को समझने की कोशिश कीजिए। अब यहां से प्राइस आपका ऊपर निकल गया, अभी ये मेरे कोई काम का नहीं है। अब यहां पे क्या हुआ, प्राइस आपका वापस से ऊपर से घूमता हुआ नीचे आया और इस लेवल के करीब आपका प्राइस थोड़ा सा रुका है। अब जब हमने यहाँ पे पीछे देखा तो इसी लेवल करीब पहले भी प्राइस आपका थोड़ा सा रुकता हुआ दिखा था, मतलब ये आपका यहाँ पे SUPPORT लेवल का फॉर्मेशन हुआ। हमने यहाँ पे SUPPORT लेवल को आइडेंटिफाई किया, कब, इस पॉइंट के बाद हमने SUPPORT लेवल को आइडेंटिफाई किया। तो इससे पहले का हमारा कोई काम का लेवल नहीं है, बस हमने आइडेंटिफाई किया है कि यहाँ पे SUPPORT लेवल है। अब हमें ये नहीं पता है कि जो SUPPORT लेवल है वो आपका वीक है, कमजोर वाला है या फिर स्ट्रांग वाला है। तो हमें कोई भी ट्रेडिंग डिसीजंस लेने से पहले हमें ये आइडेंटिफाई करना होगा कि ये वीक है या फिर स्ट्रांग है। वीक होगा तो हम छोड़ देंगे, स्ट्रांग होगा तो हम ट्रेड ले सकते हैं। अब उसके बाद यहाँ पे भी प्राइस एक्शन को आप समझने की कोशिश कीजिए।
इस पार्टिकुलर लेवल पे क्या हुआ, अब यहाँ पे क्या हो, सेलर्स आ रहे हैं, सेलर्स में स्ट्रेंथ है, स्ट्रेंथ की कमी यहाँ पे देखने को नहीं मिला, सेलर्स में पूरा स्ट्रेंथ है। लेकिन जैसे ही सपोर्ट लेवल के पास आया, यहाँ पे क्या किया, बायर्स ने यहाँ पे एंट्री मारा है। अब उसके बाद जैसे ही यहाँ पे बायर्स ने एंट्री मारा, वॉल्यूम भी देखिए आपका ग्रीन हो गया और, और ज्यादा बायर्स के द्वारा इसको सपोर्ट मिल रहा है कंटिन्यूअसली। और अगर आप कैंडल में देखें तो बॉडी छोटा सा है, लेकिन नीचे में हमें क्लियर कट टेल देखने को मिल रहा है। Tail at the bottom, that means to buyers के पास स्ट्रेंथ है, बायर्स यहाँ पे कमजोर नहीं है। सेलर्स मार्केट को टेक ओवर जरूर किए हुए, लेकिन बायर्स भी धीरे धीरे अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहा है। अब जैसे ही बायर्स अपना स्ट्रेंथ गेन करेगा, हम क्या कर सकते हैं, बाई साइड की तरफ एंट्री भी ले सकते हैं, या नहीं तो ये सपोर्ट लेवल को हम स्ट्रॉन्ग कंसीडर कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या हुआ, पहले हमने क्या देखा था कि धीरे धीरे सपोर्ट लेवल के पास आते आते सेलर्स कमजोर हो जाता था, लेकिन यहाँ पे सेलर्स कमजोर नहीं हुआ है, सेलर्स आपका स्ट्रॉन्ग ही है। और यहाँ पे जो बायर्स हैं वो किसको हराया, वो आपका स्ट्रॉन्ग सेलर्स को हरा के तब मार्केट को अपने कब्जे में लिया है। तो यहाँ पे जो पावर का ट्रांसफर वो स्मूथ नहीं हुआ, यहाँ पे लंबा फाइट चला, उसके बाद सेलर्स ने मार्केट को टेक ओवर किया और यहाँ पे स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम के साथ प्राइस आपका अपसाइड की तरफ निकला और इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर निकला है। तो यहाँ पे आप चाहो तो बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हो, ये लेवल या फिर ये लेवल को आप एज ए टारगेट के रूप में काउंट कर सकते हो, या नहीं तो हमने यहाँ पे क्या आइडेंटिफाई किया, हमारा ये जो सपोर्ट लेवल है हमने यहीं पे आइडेंटिफाई किया कि ये आपका स्ट्रॉन्ग वाला है। तो अगली बार जब इस सपोर्ट लेवल के करीब आएगा प्राइस, अगर बाई चांस आया तो वहां पे हम एंट्री लेंगे, छोटा सा एसएल हम इसके नीचे रख सकते हैं। तो आगे बढ़ते देखते हैं आगे क्या हुआ। अब देखिए अगली बार क्या हुआ, प्राइस यहाँ पे आया है। लास्ट टाइम क्या था, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सेलर्स आए थे, वो भी इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक नहीं कर पाया। अब यहाँ पे क्या हुआ, सेलर्स तो आए लेकिन आते आते सेलर्स पहले ही कमजोर हो चुके हैं। तो यहाँ पे सेलर्स को हराना थोड़ा सा आसान था, थोड़े बहुत बायर्स एंट्री किए, सपोर्ट मिला, आसानी से हरा दिए। तो जब अगली बार यहाँ पे आया तो ये हमारे लिए परफेक्ट पॉइंट बनता है एंट्री का, जहाँ पे हम एंट्री लेते हैं स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा सा रहता है, तो यहाँ पे जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो रहता है हमारा वो हमारे फेवर में काफ़ी हद तक रहता है। तो यहाँ पे आप एंट्री लेके और ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हैं। अब इसके बाद देखिए, अब यहाँ पे इसने इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक कर दिया जो कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था। तो अब हमें देखना है कि हमने जो यहाँ पे देखा था, यहाँ पे ब्रेक नहीं हुआ और यहाँ पे इसको ब्रेक कर दिया है, तो दोनों में क्या डिफरेंस है, यहाँ पे क्यों ब्रेक हुआ और इससे पहले इस दोनों लेवल पे क्यों ब्रेक नहीं हुआ, वो हमें समझना है। और यही समझ आपको प्रॉफिट बना के देगा, आगे बड़े नुकसान से बचा सकता है।
अब देखिए यहाँ से सेलिंग मोमेंटम स्टार्ट है, सेलर्स यहाँ पे स्ट्रांग है। अब इसके बाद डायरेक्ट प्राइस आपका यहाँ पे ओपन हुआ है और यही कैंडल क्या किया है, इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग दिया है। और यहाँ पे अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम की तरफ से भी इसको सपोर्ट मिल रहा है। चलिए ठीक है, ये सपोर्ट लेवल BREAK हो गया। हम वेट करेंगे कैंडल BREAK करा है कि नहीं करा है। जैसे यहाँ पे हमने वेट किया, कैंडल रिवर्सल दिखाया तो हम यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। अब यहाँ पे क्या किया, यही कैंडल BREAK कर दिया। अगर आप यहाँ पे एंट्री लेते भी हो बाई साइड की तरफ बाई चांस, तो आपका एसएल छोटा सा हिट हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन उसके बाद क्या किया, अगला आपका ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन किया है। That means तो यहाँ पे बायर्स ने एंट्री मारा, बायर्स ने हार्ड नहीं मारा, बायर्स ने यहाँ पे एंट्री मारा है। लेकिन उसके बाद बायर्स की तरफ से सपोर्ट नहीं मिल पाया है। और पीछे क्या हो रहा था, हमने जो पीछे एग्जाम्पल देखा था, जितना भी एग्जाम्पल देखा था, यहाँ पे क्या हो रहा था, बायर्स ने एंट्री मारा और बायर्स की तरफ से सपोर्ट मिल रहा था और वॉल्यूम भी यहाँ पे आपका अच्छा खासा ग्रीन था। और यही काम नहीं हुआ है कि यहाँ पे भी बायर्स ने एंट्री तो मारा है, इस लेवल पे भी बायर्स ने यहाँ पे देख सकते हैं एंट्री मारा, अच्छा खासा स्ट्रेंथ भी दिखाया, लेकिन उसके बाद बायर्स को सपोर्ट नहीं मिला। एज ए रिजल्ट क्या हुआ, यहाँ पे आपका वापस से सेलर्स मार्केट को कंट्रोल कर लिया। और यहाँ पे भी अगर आप सिचुएशन देखें तो आपका ये हाई बना है, फिर उससे नीचे यहाँ पे हाई बना, फिर उससे नीचे यहाँ पे हाई बना, लो भी है, यहाँ पे लो बना है, मतलब ऊपर में आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ और नीचे में आपका हाई लो पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है। तो इसको अगर हम ज्वाइन कर देख सकते हैं इस तरह का पैटर्न का फॉर्मेशन करेगा। तो यहाँ पे हम वेट करेंगे किसी भी तरफ एंट्री लेने से पहले। अगर प्राइस इसको BREAK करके ऊपर निकलेगा तो बाई साइड की तरफ, नीचे आया तो सेल साइड की तरफ, नहीं तो यहाँ पे सेफ्टी के लिए एक और काम कर सकते हैं। जो सबसे फर्स्ट कैंडल इसको हाई को मार्क कर लीजिए, लो को मार्क कर लीजिए। प्राइस इसको BREAK करके ऊपर निकला विथ स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल और वॉल्यूम भी हमें ग्रीन होना चाहिए अच्छा खासा। फिर इसको BREAK करके नीचे आया स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल और हमें निगेटिव वॉल्यूम भी दिखना चाहिए, तब हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। अब देखिए प्राइस आपका यहाँ पे इसको BREAK करके नीचे गया, इस कैंडल पे देख सकते हैं जो वॉल्यूम भी है वो नॉर्मल वॉल्यूम से बहुत ज़्यादा वॉल्यूम है। तो that means तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री हम यहाँ पे ले सकते हैं। टारगेट प्राइस क्या होगा, प्रीवियस जो सपोर्ट लेवल हमने बनाया था वो हमारा यहाँ पे टारगेट प्राइस के रूप में काम कर सकता है। अब देखिए क्या हुआ, इस सपोर्ट लेवल को तो BREAK कर दिया है। क्यों BREAK किया, क्योंकि यहाँ पे सेलर्स में स्ट्रेंथ था, बायर्स एंट्री किया लेकिन बायर्स को सपोर्ट नहीं मिला। अब यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है, इस वाले पोर्शन पे फोकस कीजिए। यहाँ पे सेलर्स में स्ट्रेंथ है, सेलर्स प्राइस नीचे आया। अब जैसे ही प्राइस नीचे आया है, यहाँ पे क्या हुआ, सेलर्स थोड़े से कमजोर दिख रहे हैं। क्यों कमजोर दिख रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं उससे पहले भी ग्रीन कैंडल फॉर्म कर दिया, नीचे में लॉन्ग टेल है, फिर आपका रेड कैंडल फॉर्म किया है जिसमें भी नीचे में हमें टेल अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। और अगर आप पॉजिटिव वॉल्यूम और निगेटिव वॉल्यूम में देखें तो काफी ज्यादा अंतर है। तो ये बताता है कि सेलर्स में हमें कमजोरी देखने को मिल रहा है। अब वापस से यहाँ पे बायर्स एंट्री किया और बायर्स को यहाँ पे फॉलो अप सपोर्ट भी मिल रहा है कंटिन्यूअसली। और जो भी ग्रीन कैंडल है वो आइदर आपका स्ट्रांग है या फिर नीचे में लॉन्ग टेल बना रहा है। That means to buyers अपना स्ट्रेंथ गेन करा, वो हमें दिखा रहा है। अब वापस से यहाँ पे क्या किया, सेलर्स ने दम लगाया, प्राइस को थोड़ा सा नीचे आया और जैसे ही वापस से सपोर्ट लेवल करीब आया वो यहाँ पे कमजोर हुआ है और वापस से सेलर्स ने यहाँ पे एंट्री मारा। अब यहाँ पे देखिए बायर्स ने एंट्री मारा, लेकिन अभी भी मार्केट सेलर्स के कंट्रोल में, ये कंट्रोल से बाहर नहीं निकाल पाया। बाहर निकालने के लिए क्या चाहिए, इसको कंटिन्यूसली सपोर्ट चाहिए और ज्यादा बायर्स के द्वारा, जो कि इसको यहाँ पे मिला है। और देखते हैं मार्केट आपका सेलर्स के चंगुल से बाहर निकला और फिर आपका अपसाइड मूव दिखाया है। तो यहाँ पे ऑलरेडी एक दो अटेम्प्ट ले लिया है। अब वापस से क्या किया सेलर्स ने यहाँ पे तीसरा अटेम्प्ट भी लिया, यहाँ पे काफी स्ट्रेंथ के साथ आया। अब क्या किया, स्ट्रेंथ के साथ सेलर्स तो आया, लेकिन वापस से बायर्स ने एंट्री किया और बायर्स में भी थोड़ा सा ज्यादा स्ट्रेंथ हमें देखने को मिल रहा और फॉलोअप यहाँ पे सपोर्ट भी मिला। एज ए रिजल्ट प्राइस आपका ऊपर गया और आपका अगला जो RESISTANCE लेवल था उसको हिट किया। तो इस तरीके से आप फाइंड कर सकते हैं कि जो सपोर्ट लेवल पे अगर सेलर्स कमजोर हो रहा, अगर कमजोर नहीं भी हो रहा, बायर्स एंट्री कर रहा और उसको फॉलोअप सपोर्ट मिल रहा, तो that means to वो सपोर्ट लेवल स्ट्रांग वाला है, ब्रेक नहीं होगा। अदरवाइज ये ब्रेक हो सकता है अगर उसको सपोर्ट नहीं मिला, जैसे कि हमने प्रीवियस एग्जांपल में भी देखा था। ऐसे ही RESISTANCE लेवल के पास भी सेम सिचुएशन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, थोड़ा सा अलग वाला। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या बन रहा है, एक लो यहाँ पे बनाया, फिर यहाँ पे अगला लो यहाँ पे फॉर्म कर दिया, मतलब यहाँ पे आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है और इन दोनों को ज्वाइन करते हमने स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दिया। अब ये हमारा क्या बन गया, सपोर्ट लाइन बन गया। हमें नहीं पता ये सपोर्ट लेवल स्ट्रांग है या फिर वीक है या कमजोर है। अब प्राइस आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आया, यहाँ पे आया। अब यहाँ पे सेलर्स में हमें स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है, लेकिन एट द सेम टाइम क्या हुआ, बायर्स ने यहाँ पे एंट्री मारा और बायर्स में भी यहाँ पे हमें स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा था। अब उसको क्या चाहिए था, फॉलोअप सपोर्ट चाहिए था, फॉलोअप सपोर्ट मिला है। सेम सिचुएशन में आगे भी देखने को मिला, यहाँ पे भी इस लेवल को टच किया, सेलर्स में स्ट्रेंथ था, लेकिन बायर्स आया, एंट्री किया, उसको फॉलोअप सपोर्ट मिला, तो अभी तक जो सपोर्ट लेवल बना हमारा हायर लो वाला उसको ब्रेक नहीं कर पाया है। तो यहाँ पे जो भी सपोर्ट लेवल फॉर्म हो रहा है वो स्ट्रांग वाला हो रहा है, क्योंकि बायर्स आ रहा है और उसको फॉलोअप सपोर्ट मिल रहा है, सेलर्स को स्ट्रेंथ गेन करने नहीं दे रहा सपोर्ट लेवल के पास। तो इस तरीके से आप यहाँ पे वीक और स्ट्रांग सपोर्ट या RESISTANCE लेवल को आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सो, उम्मीद करते हैं कि आपको यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।